नमस्कार, kashish news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। BJP अब एक नए मिशन में जुड़ने जा रही है, नए मिशन की शुरुआत करने जा रही है और ऐसा मोदी सरकार के, केंद्र सरकार के आठ साल पूरे करने के बाद BJP ने पूरा प्लान तैयार किया है। आपको बताएंगे पूरी खबर कि आखिर क्या प्लानिंग है BJP की और इस प्लानिंग के तहत, इस मिशन के तहत 2024 में कैसे BJP साधेगी सरकार को, यानी फिर से 2024 में फिर से एक बार मोदी सरकार बने, इसके लिए BJP का मिशन अब आठ साल पूरा होते ही सरकार के शुरू हो जाएगा। तो आपको पूरी खबर बताएं कि 30 मई को ये आठ साल पूरा होने वाला है। केंद्र सरकार की का जो है, मोदी सरकार जो है वो आठ साल पूरा करने वाली है और इसके साथ ही 2024 के लोकसभा चुनावों की तैयारियों का पूरा पूरी प्लानिंग की जा रही है। आपको मीटिंग की तस्वीरें दिखाते हैं। bihar में ये मीटिंग की गई जिसमें तमाम बड़े नेता, विधायक और विधान पार्षद शामिल हुए और इस मीटिंग में आपको बताएं कि जो प्रदेश कार्यालय में ये बैठक आयोजित की गई थी जिसमें एक से चौदह जून तक होने वाले आठ साल सेवा सुशासन गरीब कल्याण, तो ये जो योजना है BJP की, उसकी तैयारियों को मूर्त रूप दिया गया। आपको बताएं कि बैठक में केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय शामिल हुए, उसके अलावा जो प्रदेश संगठन महामंत्री हैं भीखू भाई दलसानिया वो शामिल थे और प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल के अलावे तमाम बड़े पदाधिकारी मौजूद थे, विधायक और विधान पार्षद भी मौजूद थे। इस बैठक में आप तस्वीरें देख सकते हैं। तो आपको बताएं कि किस तरह से BJP जो अब अगला मिशन, जो आठ साल सरकार के पूरे होने के बाद अब 2024 की तैयारियों में किस तरह से जुटने वाली है, उसके बारे में आपको बताएं। ये जो अभियान है आठ साल सेवा सुशासन और गरीब कल्याण, ये अभियान का नाम है BJP का। और PM modi के नेतृत्व में जो केंद्र की सरकार चल रही है, आठ साल पूरा किया है उसने सफलतापूर्वक और अब दो साल और बचे हैं इस सरकार के। उसके पहले 2024 की तैयारियां अब परवान चढ़ने वाली हैं इस अभियान के जरिए। और इस अभियान को सफल बनाने के लिए BJP ने जी जान लगा दिया है। आपको बताएं कि इस अभियान के जरिए भाजपा एक ओर जहां मोदी सरकार की उपलब्धियां बताएगी, वही किसान, दलित, युवा, महिला, पिछड़ी जातियों के वोट बैंक को भी साधेगी। पार्टी ने अग्रिम मोर्चे सहित सभी प्रकोष्ठों और विभागों के लिए अभियान के तहत कार्यक्रम तय किए गए हैं। यानी BJP का ये जो कार्यक्रम होगा बड़े पैमाने पर चलाया जाएगा, इसमें तमाम मोर्चे शामिल होंगे, तमाम नेता इसमें शामिल होंगे, यानी BJP का हर एक नेता इसमें अपनी सहभागिता देगा और इस कार्यक्रम को सफल बनाया जाएगा। क्योंकि अब मिशन 2024 की तैयारियां हैं और एक 30 मई के बाद एक तारीख से ये मिशन शुरुआत होगा, जो <clears throat> माफ कीजिएगा 30 मई से 15 जून तक ये मिशन चलाया जाएगा। तो इसके लिए अब तैयारियां पूरी तरह से की जा रही हैं। आपको बताएं कि भाजपा जो है अब इसमें नए पुराने कार्यकर्ताओं के संगठन की रीति नीति का पाठ पढ़ाया जाएगा। वही पार्टी उन्हीं कार्यकर्ताओं को मिशन 2024 की जिम्मेवारी सौंपेगी। मोदी सरकार के जो आठ साल पूरे होने के उपलक्ष्य में कार्यक्रमों के जरिए एक बार फिर कार्यकर्ताओं को सक्रिय होने के साथ साथ घर घर तक जनता के बीच पहुंचने की योजना इस कार्यक्रम के जरिए बनाई गई है। तो BJP की जो प्लानिंग है वो आपको बता रहे हैं। इसके लिए बैठकों का दौर जारी है। तमाम जो बड़े प्रदेश हैं, तमाम जगहों पर BJP, जहां पर BJP की सरकार है, वहां पर काफी जोर लगाया जा रहा है। आपको हम बताएं कि जिस तरह से केंद्र सरकार के मंत्री, सांसद, पार्टी के वरिष्ठ नेता और विधायक, तमाम नेता इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। सभी अपने अपने स्तर से इस कार्यक्रमों को संचालित करेंगे। एक सभा में कम से कम 5000 लोगों के जुटने का लक्ष्य रखा गया है। जनसभा में केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं के का की चर्चा की जाएगी। लाभार्थियों के तौर पर जो आमं उन्हें आमंत्रित किया जाएगा और इसके लिए अब जो BJP के तमाम नेता, चाहे सांसद हो, विधायक हो, विधान पार्षद हो, वो अपने अपने स्तर से इस कार्यक्रम को संचालित करेंगे। आपको बताएं कि उसके बाद जो प्लानिंग है, और भी बहुत सारी प्लानिंग है BJP की, कि हर जिले में बाइक रैली निकाली जाएगी। प्रदेश सरकार की जो विकास की योजनाएं हैं वो जन जन तक, लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। आपको बताएं कि यूपी में बड़ी सफलता के बाद BJP का जोश हाई है और बिहार में भी अब इसे जो है आगे, क्योंकि 2024 के बाद 2025 में बिहार विधानसभा के भी चुनाव होंगे, तो बिहार में भी ये मौका खास होगा। तो BJP ये तैयारियां कर रही है। आपको बताएं कि हर तीन दिन तक युवा मोर्चा के 150 कार्यकर्ता जो हैं 75 बाइक सवार होकर रैली निकालेंगे और जगह जगह जाकर बैठक और कार्यक्रमों का आयोजन होगा। यानी इसमें सांसद से लेकर, यानी पार्टी के ऊपरी नेता से लेकर नीचे के कार्यकर्ताओं तक को शामिल किया जाएगा इस अभियान में। इस अभियान का नाम आपको फिर से बताएं, आठ साल सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण। यानी आठ साल में सरकार ने क्या कुछ किया सुशासन के जरिए, सेवा के जरिए और गरीब कल्याण के लिए उन्होंने कौन कौन सी योजनाएं चलाई, इन तमाम योजनाओं की विवरणी लोगों तक पहुंचाई जाएगी। तो BJP ने कमर कस लिया है। अब आगे बूथ बूथ को भी मजबूत बनाने की प्लानिंग है। इस कार्यक्रम के जरिए बूथ को मजबूत बनाएंगे, बूथ संपर्क अभियान शुरू किया जाएगा। इसके लिए जिले में रहने वाले प्रतिनिधियों, प्रदेश, क्षेत्र और जो पदाधिकारी हैं मंडल स्तर के, उनको एक एक शक्ति केंद्र आवंटित किया जाएगा और सभी बूथों पर एक से दो पदाधिकारी प्रतिदिन आठ घंटे रहेंगे और लोगों से बूथ बूथ तक संपर्क साधने की कोशिश की जाएगी। तो प्लानिंग काफ़ी बड़ी है BJP की, क्योंकि 2024 का लक्ष्य सामने है। 2024 में फिर से एक बार केंद्र में मोदी सरकार को लाना है। इसके लिए BJP ने बड़ी तैयारी शुरू कर दी है और इसका असर 30 तारीख से देखने को मिलेगा, जब BJP इस अभियान को मूर्त रूप देने में जुट जाएगी। तो बने रहिए KASHISH NEWS के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।